Hello friends, welcome to YouTube channel of ATC Ajmer. हमारी पॉलिटिकल इश्यूज़ की और एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज़ की इस कड़ी में आज फिर हम एक नए वीडियो के साथ आपके बीच में हैं। और आज का वीडियो है हमारा, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, कि क्या स्टेट की जॉब्स स्टेट के लोगों के लिए करने का अधिकार स्टेट की गवर्नमेंट को है, क्या ऐसा कोई प्रोविजन स्टेट कर सकता है, या इससे रिलेटेड कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, PUBLIC EMPLOYMENT सरकारी नौकरियों में किसको जॉब देना है, कैसे डिस्क्रिमिनेशन करना है या नहीं करना है, इससे रिलेटेड प्रोविजंस क्या होते हैं और ये मुद्दा अभी रिसेंटली क्यों चर्चा में आया, उस सब के ऊपर आज इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। हम शुरुआत करेंगे उस विवादित बयान से जिसने ये कंट्रोवर्सी कॉन्स्टिट्यूशनल जो है खड़ी कर दी है। 15 अगस्त का दिन स्वतंत्रता का दिन था और मध्य प्रदेश के वर्तमान सीएम SHIVRaj SINGH CHOUHAN जी ने अपनी इंडिपेंडेंस डे स्पीच में एक ऐसा स्टेटमेंट दिया जिससे कि कॉन्स्टिट्यूशनल थिंकर्स के बीच में एक जो है डिबेट सी शुरू हो गई है और एक विवाद और एक वाद विवाद सा जो है शुरू हो चुका है कि क्या वो स्टेटमेंट ठीक था या नहीं। उन्होंने ऐसा बोला कि मध्य प्रदेश में सरकारी नौकरियां, PUBLIC EMPLOYMENT जो है वो मध्य प्रदेश के यूथ के लिए ही किया जाएगा, उसी को ही उस पर अधिकार होगा और उसके लिए सरकार जो है लीगल प्रावधान जो है करेगी। तो ये लीगल प्रोविजंस क्या पॉसिबल हैं, कॉन्स्टिट्यूशन क्या उनको अलाउ करता है, और क्या कोई स्टेट गवर्नमेंट अपने स्टेट लेजिस्लेचर के थ्रू ऐसा कोई लॉ बनाकर अपने ही स्टेट के लोगों को ही एम्प्लॉयमेंट मिले ऐसा प्रोविजन कर सकती है क्या? इस सब पर चर्चा आज के इस वीडियो में होगी और हम शुरू करते हैं उस कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के साथ। तो दोस्तों, इस मुद्दे या इस विवाद का जो सीधा संबंध है वो संविधान के part 3 article 16 opportunity in public employment से रिलेटेड है और ये राइट जो है इंडिया के सिटीजन्स को जो अवेलेबल है वो राइट आपका article 16 सिक्योर करता है। सरकारी नौकरियों में सभी को जाने का बराबर अवसर मिलेगा। हिंदी में इसको अवसर की, लोक नियोजन में अवसर की समता कहा जाता है और यहां उसी बिंदु पर जो है चर्चा शुरू हुई है। क्या सरकारी नौकरियों में स्टेट गवर्नमेंट अपने लोगों के लिए प्रावधान कर सकती है? तो article 16 ऐसा बोलता है कि आप जो प्रोविजन कर सकते हो उस प्रोविजन में सभी को बराबर अवसर मिलना चाहिए। Opportunity, equality of opportunity in terms of public employment, सरकारी नौकरियों में सबको बराबरी का हक अधिकार मिलना चाहिए। ये इस बिंदु का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। पर यहां पर एक बात और क्लैरिफाई इस आर्टिकल में की गई है कि जब PUBLIC EMPLOYMENT दिया जाएगा तो उसमें किसी भी बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। For example, gender, caste, religion, race, ethnicity, एरिया, रेसिडेंस, किसी भी बेसिस पर जो है डिस्क्रिमिनेशन आप नहीं कर सकते हो। तो ये जब क्लियर कट है कि आप इस तरह का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, इक्वालिटी है अपॉर्चुनिटी की, तो आप इस तरह के प्रावधान जो है कॉन्स्टिट्यूशनली लागू नहीं कर सकते। अब बात आती है इसके एक्सेप्शंस की कि article 16 में कुछ अपवाद हैं, कुछ एक्सेप्शंस हैं। तो एक्सेप्शंस यहां पर तीन तरह के हैं। पहला एक्सेप्शन है कि पार्लियामेंट कोई एक ऐसा लॉ बना सकती है जिसमें वो प्लेस ऑफ रेसिडेंस का प्रावधान कर सकती है और रेसिडेंस के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन को जो है अलाउ कर सकती है। और ये पार्लियामेंट को पावर है, न कि स्टेट गवर्नमेंट को। पार्लियामेंट ऐसा लॉ बनाकर स्टेट के अंदर, लोकल अथॉरिटीज में और किसी अदर अथॉरिटी के अंदर या यूनियन टेरिटरीज के अंदर इस तरह का एक्सेप्शनल प्रोविजन कर सकती है जिसमें वहां के रेसिडेंट को नौकरी का प्रेफरेंस दिया जा सके और उसको हम इसका जो है डिस्क्रिमिनेशन नहीं मानेंगे। ऐसा एक लॉ 1954 में बना था जिसमें PUBLIC EMPLOYMENT place of residence act 1954 था, जिसमें ये ऐसे प्रोविजन आंध्र प्रदेश के लिए स्पेशली किए गए थे और बाद में 74 में वो भी जो है खत्म हो गया। तो आज देश के अंदर कहीं पर भी ऐसा कोई प्रावधान किसी भी स्टेट के अंदर अलग से नहीं किया गया है जहां पर वहां के लोगों को प्रेफरेंस या डिस्क्रिमिनेशन जो है कुछ किया जा रहा हो। तो ये एक एक्सेप्शन जरूर है। और इसके अलावा दो एक्सेप्शंस जो और article 16 करता है वो एक बैकवर्डनेस के बेसिस पर रिजर्वेशन देने का है और तीसरा जो एक्सेप्शन करता है वो रिलीजियस डिनोमिनेशन के इंस्टीट्यूशंस में उसी रिलीजन के लोगों को जो है हेड बनाया जाए या मेंबर बनाया जाए, वो जो है एक एक्सेप्शन article 16 में रहता है। फॉर एग्जाम्पल कोई सिख धर्म की संस्था है, मुस्लिम धर्म की संस्था है, तो वहां पर उसी धर्म के लोगों को उसके अंदर जो है प्रमुख या सदस्य बनाया जाए। तो जो प्लेस ऑफ रेसिडेंस का जो कानून है या जो एक्सेप्शन है वो भी पार्लियामेंट के पास पावर है, ना कि स्टेट गवर्नमेंट के पास में। तो आज जो मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से और वहां के चीफ मिनिस्टर की तरफ से जो ऐसा स्टेटमेंट आया है, कॉन्स्टिट्यूशनली उसको हम जो है एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि भारत के अंदर इस तरह के संविधान जो है अधिकार राज्यों की सरकारों को नहीं देता है। आज यदि पार्लियामेंट चाहे तो वो लॉ बनाकर मध्य प्रदेश के लिए ऐसा स्पेशल प्रोविजन कर सकती है कि वहां पर प्लेस ऑफ रेसिडेंस जिनका है वो लोग ही उसके अंदर जो है अपना जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं सरकारी जॉब्स में। तो ये पार्लियामेंट को पावर है, ना कि स्टेट गवर्नमेंट को। तो मध्य प्रदेश के सीएम का ये स्टेटमेंट कॉन्स्टिट्यूशनली पूरी तरह से करेक्ट नहीं है। उनको ये बोलना चाहिए था कि हम ऐसा प्रयास करेंगे कि पार्लियामेंट से ऐसे कुछ प्रोविजन करा पाएं ताकि हमारे स्टेट में हम हमारे स्टेट के लोगों को प्रेफरेंस दे पाएं PUBLIC EMPLOYMENT में।
वो खुद अपने स्टेट में स्टेट लेजिस्लेचर से लॉ बनाकर इस तरह का काम नहीं कर सकते हैं। तो ये क्लैरिटी ऑफ थॉट रखना है कि अब जो ये फ्रीडम मिल रहा है या देने की जो बात कही जा रही है, जो इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है उसके अगेंस्ट है, और यदि करना भी है तो पार्लियामेंट के थ्रू करवाया जाएगा। आई होप अब आपको मध्य प्रदेश के सीएम के इस स्टेटमेंट और उससे जुड़े हुए article 16 के प्रोविजंस के बारे में समझ आ गया होगा और स्टेट का उसमें क्या रोल होता है, स्टेट गवर्नमेंट का क्या रोल होता है, उनकी क्या पोजीशन है article 16 में, वो भी आई होप आपको समझ आ गई होगी। आज वर्तमान में देश में कहीं पर भी ऐसा नहीं है कि कोई स्टेट अपने लिए अलग से प्रोविजन कर रखा हो। पहले था और आंध्र प्रदेश में था और वो खत्म हो चुका है, 74 के बाद से वो भी नहीं है। तो ये एक पूरी जानकारी और उसके कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं। इससे जुड़ा हुआ सवाल जीएस पेपर 2 में जो बन सकता है आपका, वो क्या हो सकता है? वो ये बन सकता है कि considering the recent statement of a state government that they will employ a exception of और provision of their domicile और place of residence in public employment in their state, do you agree with this statement constitutionally? If yes then why yes, if no then why no. और ऐसा भी पूछ सकते हैं, do you agree that states can uh, provide for any provision for place of birth or residence for their citizens in public employment? Examine this statement on the basis of constitutional provisions. तो ये सवाल आपको अभी इस तरह का ही सवाल एक स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा। मैं उम्मीद करूंगा कि आप सब उसको अच्छे से सॉल्व करेंगे और इस वीडियो के बाद अब आपकी जानकारी इस मामले में अपडेट और रिफ्रेश हो जाएगी और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस आपको अब क्लियर होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये सटीक और ऑथेंटिक जानकारी पहुंचाइए। Thank you, thanks a lot.